Hello friends, medicine world channel में स्वागत है। मैं दीपक कुमार आज लेके आया हूँ जो bandy Suspension के बारे में, जो कि बच्चे के लिए बनाया गया है। दोस्तों, ये जो सस्पेंशन की पूरी जानकारी दूंगा, इसका dose, use और साइड इफेक्ट्स के बारे में। दोस्तों दोस्तों पहले इसका जो कंपनी के बारे में जानते हैं। दोस्तों, ये मैनकाइंड कंपनी प्रोडक्शन करती है, जो कि इंडिया के बेहतरीन कंपनी में गिना जाता है। दोस्तों, प्राइस के बारे में बात करें तो सत्रह रुपये इसका जो प्राइस दिया गया है, जो कि किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको मिल सकती है। कंपोजिशन की बात करें, अल्बेंडाजोल ओरल सस्पेंशन आईपी इसमें जो दिया गया है। दोस्तों, ये टेन एम एल जो बटल में आता है, जो कि फिर आपको मैं अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा, पूरा जानकारी दूंगा। दोस्तों, पूरा वीडियो देखते रहिए ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बेल आइकन को प्रेस करें जो मेरा वीडियो आपको पहले मिल सके। बात करते हैं दोस्तों इसका जो लाभ के बारे में। दोस्तों, ये बच्चे में जो पेट में कीड़े हो जाती है, जिसके कारण से बच्चे में बहुत सारी परेशानी देखने को मिलती है। इसके अलावा जो परजीवी संक्रमण, जो टफ बर्ग जैसे जीवाणु या वार्म होती है, इसे डॉक्टर लोग प्रिस्क्राइब करते हैं। दोस्तों, आपको मैं पेट के कीड़े के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। बच्चे में जो कोई पेट में इन्फेक्शन होती है, जिसके कारण से बहुत सारी कीड़े बनती है, जैसे कि छोटा से बड़ा तक होती है पेट में। दोस्तों दोस्तों कुछ कीड़े ऐसे होते हैं कि हमारा डाइजेशन सिस्टम को ठीक करती है, पर कुछ और ऐसे कीड़े हैं जो हमारा जो सिस्टम को बिगाड़ देती है, जिसके कारण से बच्चे में बहुत सारी परेशानियां देखने को मिलती है। दोस्तों, बात करते हैं दोस्तों इसका जो लाभ के बारे में। दोस्तों, जब कीड़े पेट में होते हैं तो बच्चे में खाने की प्रॉब्लम या जो गुर्दे में जो सनसनाहट या खुजली, ज़्यादातर भूख की कमी देखने को मिलती है बच्चे में। बतले बच्चे दुबले पतले हो जाते हैं। बच्चे बहुत खान पान में बहुत ही प्रॉब्लम करती है, खाना खाना छोड़ देते हैं, जिसके कारण से बच्चे में जो जो बॉडी का जो ग्रोथ कम हो जाती है। दोस्तों दोस्तों बच्चे के पेट में कीड़े होने के और भी बहुत सारे जो लक्षण देखने को मिलती है, जैसे कि जो दस्त लगना, जो आँख लाल पड़ जाना, जो आपका स्किन में सफ़ेद जैसे होना, ये जो कीड़े की पेट में होने का जो लक्षण देखा जाता है। दोस्तों दोस्तों इसको पहले खोलते हैं, फिर आपको मैं बताता हूँ इसका यूज कैसे किया जाता है। दोस्तों दोस्तों मेरे सलाह से इस जो bandy Suspension की यूज करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करें, फिर इस मेडिसिन का dose डॉक्टर लोग ही तय करते हैं इसका dose, क्योंकि बच्चे के एज और वेट के अनुसार इस जो bandy Suspension को दिया जाता है। दोस्तों दोस्तों ये है bandy suspension. Side effects के बारे में बात करें, जो लिवर रोग, न्यूट्रोपेनिया, गुद की बीमारी, जो सेरेब्रल मलेरिया जैसी समस्या देखने को मिलती है दोस्तों। दोस्तों मेरी सलाह से इस जो सिरप को देने से पहले आप अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें, उसके बाद इस जो सिरप को आप बच्चे को दे सकते हैं। दोस्तों ये थी कुछ bandy Suspension की इन्फॉर्मेशन। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। जय हिंद, वंदे मातरम।